Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, मैं आई हूँ अपने झारखंड में, यानी कि अपने मायके आई हूँ और ये है मेरी भाभी। और इनका ना आज मंगलवार था, तो हर मंगलवार यानी कि ये बजरंग बली का पूजा करती हैं। और जिस दिन मंगलवार होता है ना, उस दिन लाल रंग की साड़ी पहनी जाती है, चूड़ी पहनी जाती है। लेकिन नेल पॉलिश इनका पहले से ही इस कलर में था। ये आपका पीकॉक ग्रीन कलर है, तो इस कलर में पहले से था, तो बस ये रीअप्लाई कर रही हैं, दोबारा से चढ़ा ले रही हैं, क्योंकि छुड़ाने में लगाने में इतना टाइम नहीं था, तो वो कर रही थी। तो चलो मैं वीडियो कर लेती हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ पे इन्होंने जो बिछिया पहनी वो आर्टिफिशियल है, लेकिन बहुत अच्छी लग रही है। वो गुजिया वाला गुजिया वाला शेप का है ये। <laughs> और यहाँ पे ये नेल पॉलिश वन कोट लगाएंगी और उसके बाद ये आलता लगाने वाली है। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की और भी वीडियो वगैरह देखने के लिए, क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पे ना आपको हर संडे आलता की वीडियो मिल जाएगी। वैसे तो ये वीडियो आपके पास थोड़ा लेट से पहुंची है, लेकिन होता है ना कि हर वीकली मैं एक आलता की वीडियो डालती हूँ, तो इस बीच में अगर वीडियो बन भी गई है तो जो पहले से ऑलरेडी बना हुआ है वो अपलोड होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इनके छोटे छोटे नेल्स हैं। अभी जब मैं आई थी तो इनके नाखून काफ़ी बड़े बड़े थे, कुछ बड़े थे कुछ छोटे थे। तो फिर मैं बोली कि सभी को एक जैसा बना दीजिए, क्योंकि छोटे बड़े अच्छे नहीं लगते हैं। तो इन्होंने कुछ नाखून ट्रिम भी किए हैं। और अभी ये नेल पॉलिश लगाएंगी और फिर आलता लगाएंगी। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि यहाँ का जो आलता है वो कैसा है, जो ये लगाएंगी, जैसे लगाती हैं। मेरा तो आप लोग काफ़ी सारे वीडियो में देखे हैं। यहाँ पे जो ये नेल पॉलिश लगा रही हैं, ये है नायका का नेल पेंट। और ये इसका प्राइस कितना है वो तो मुझे नहीं मालूम, बट ये नायका का है, अच्छा रहता है, लेकिन ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था और कलर बहुत अच्छा लग रहा था। तो देखिए ये यहाँ पे अप्लाई कर ली हैं और अब इसके बाद लगाएंगे आलता। तो जैसा कि मैं बताती हूँ कि जब भी हम लोग कोई पूजा पाठ करें तो आलता ज़रूर लगाना चाहिए। तो ये मंगलवार करती हैं। एक होता है ना कि हफ्ते में एक बार ज़रूर मतलब कोई भी पूजा करता है, जैसे कोई मंगलवार करता है, कोई सोमवार करता है, कोई गुरुवार करता है। जैसे कि मैं दिखाती थी ना कि मेरी जो सासू माँ है वो गुरुवार करती थी। गुरुवार के दिन विष्णु भगवान की पूजा की जाती है, तो जब भी पूजा करती थी तो वो पैरों में आलता ज़रूर लगाती थी। तो मैंने एक दो वीडियो आप लोगों के साथ शेयर भी करी है और बताई भी है कि मेरी सासू माँ गुरुवार करती हैं तो हमेशा हर हफ्ते वो लगाती हैं। इस तरह से ये जो मेरी भाभी है ना, ये करती है मंगलवार। और मंगलवार के दिन जो होता है ना, नहा करके अच्छे से घर की साफ़ सफाई करके फिर अच्छे से लाल रंग का जो भी ड्रेस है, साड़ी है, सूट है, अगर शादीशुदा नहीं है तो सूट पहनेंगी, ठीक है, अगर शादीशुदा है तो फिर साड़ी पहनेंगे। तो ये साड़ी पहनी है लाल रंग का, चूड़ी भी पहनी है और यहाँ पे अब पैरों में आलता लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पूजा पे बैठने जा रही है। हम लोग का जो भी देवी देवता का पूजा होता है ना तो आप अच्छे से सोलह श्रृंगार करके ही मतलब पूजा करें, ऐसा मान्यता है कि भाई हम लोगों को अच्छे से श्रृंगार वगैरह करके ही पूजा पे बैठना चाहिए। पैरों में आलता तो ज़रूर होना चाहिए, भले ही आप पूरा मेकअप ना करें, लेकिन ये जो है ना महावर पैरों में होना चाहिए, आलता या महावर जो भी है, ऐसा नहीं है कि आलता ही लगाया जाता है। तो यहाँ पे जो आलता ये यूज़ कर रही हैं वो तो मैं आपको नहीं दिखाई हूँ। इसके बाद एक और वीडियो आएगी, भाभी जो है ना मेरे पैरों में आलता लगाई हैं, तो उस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि उसमें ना भाभी जो है जो यहाँ का फेमस आलता है, मतलब यहाँ का नहीं है वो, मैन्युफैक्चर तो कहीं और का है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर दुकानों में बिकता है राजरानी व्रस आलता, जो कि कोलकाता या बंगाल का फेमस आलता है। तो इतना ज़्यादा गाढ़ा होता है ना कि इसमें ये थोड़ा सा पानी मिला करके लगा रही हैं। कलर भी काफ़ी अच्छा आ रहा है देखिए, लेकिन जो इसका कलर होता है ना काफ़ी गाढ़ा डार्क मरून कलर का होता है, तो वो बोले कि ज़्यादा गाढ़ा नहीं लगाऊंगी, जल्दी छूटता भी नहीं है वो आलता। तो यहाँ पे ये सिंपल सा ही आलता लगाकर आपको दिखाने वाली है, क्योंकि देखिए डिज़ाइन लगाने के लिए काफ़ी वक्त चाहिए होता है और इनको पूजा करना था जल्दी में। तो जब भी कोई हफ्ते में एक बार पूजा करता है ना तो आ, <laughs> सिंपल ही आलता लगाते हैं, मेहनत वाला आलता लगाने के लिए इतना ज़्यादा फुर्सत नहीं होता है। तो यहाँ पे ये बेसिक सा जो आलता होता है वो लगा करके फिर बीच में गोला करके और चारों तरफ डॉट डॉट्स यहाँ पे दे दे रही हैं हाथों से ही। तो ये है हाथों का जादू, हाथों से ही हम लोग बहुत सारे अच्छे अच्छे डिज़ाइन बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कोई चीज़ होना चाहिए, जैसे कॉटन बड्स है या फिर स्टिक हो गए, ज़रूरी नहीं है, हाथों से भी हम लोग सुंदर सा आलता डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए ये आलता स्पेशली उन लोगों के लिए है जो पूजा पाठ हफ्ते में करती हैं, तो ज़रूर अपने पैरों को आलता से सजाए संवारे। तो ये हमारी आलता जो है ना, ये हमारे संस्कृति और परंपरा को आगे बढ़ाने का एक काम है। आप अगर लगाओगे तो आने वाला जो हमारा जनरेशन है वो ज़रूर आलता लगाएगा। अच्छे अच्छे संदेश दीजिए आलता के प्रति। आलता के प्रति ये कभी ना बोले कि आलता लगाने से एड़ियाँ फट जाती है, आलता लगाने से पैर हमारे ख़राब हो जाते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं बोलना चाहिए किसी के भी पास, खासकर जो हमारी आने वाली पीढ़ी है। अगर आप ऐसा बोलोगे तो उन उन लोगों के मन में क्या हो जाएगा ना कि अरे ये आलता लगाने से एड़ियाँ या पैर ख़राब होते हैं, हम लोग कभी नहीं लगाएंगे। शादी के वक्त तो ज़रूरी हो जाता है लगाने के लिए कि जब दुल्हन की शादी होती है, लड़की की शादी होती है, तो वो ठाकुर जी या कोई भी लगा देते हैं, तो वो ज़रूरी हो जाता है, मस्ट हो जाता है लगाना, तो वो उस वक्त तो लगा लेती हैं। लेकिन शादी के बाद जब और भी त्यौहार होते हैं घर में, या फिर आप खुद से ही कोई छोटा मोटा पूजा पाठ कर रहे हैं, तो वो आलता नहीं लगाती है कि नहीं नहीं लगाऊंगी, नेल पॉलिश लग गया वही बहुत बड़ी बात होती है। आजकल तो बहुत लोगों को मैंने देखा है ना कि वो नेल पॉलिश भी नहीं लगाती हैं, नाखून ख़राब हो जाएंगे। चलिए ठीक है, नाखून तो ये बात सच है कि ज़्यादा नेल पॉलिश लगाने से भी नाखून ख़राब होते हैं, लेकिन नाखून में नेल पॉलिश भी लगना चाहिए। अगर वो नहीं लगेगा तो फिर तो पैर सुंदर ही नहीं दिखेंगे।
पैरों में हमेशा पायल बिछुआ भी होना चाहिए। यहाँ पे ऐसे मेरी भाभी जो पहनी है ना, वो आर्टिफिशियल पायल और बिछुआ है, बहुत अच्छा है। तो ये जहाँ से ली थी उन्होंने बताया कि ये जो पायल पहनी है वो फिफ्टी रुपीज़ की है, काफ़ी सुंदर लग रही थी मुझे। तो अभी तो मैं आ, सोची नहीं हूँ, लेकिन जब उन्होंने बताया कि पचास रुपये मिल रहे हैं तो मैं सोची हूँ कि ये पायल मैं ख़रीद लूँ। तो देखती हूँ, अगर ख़रीद लूँगी तो आप लोगों को देखी जाएगी वीडियो में। गर्मी इतनी ज़्यादा है ना कि पैरों में या कहीं भी स्किन पे अगर नमी हो जा रही है, खासकर पैरों में अगर नमी हो रही है ना, तो आलता लगाने में थोड़ा सा फैल जा रहा है बहुत ज़्यादा। तो अब इस पर मैं क्या कर सकती हूँ, कहीं कहीं फैल जा रहा है। आजकल वीडियो मैंने एक दो आप लोगों के साथ शेयर की थी जब मैं बनारस में थी, तो आप देखी होंगे। लेकिन अभी जो है ना सुबह सुबह का मौसम है, तो ये नहा करके साड़ी वगैरह पहनी थी और उसके बाद तैयार होकर के जब इधर आई थी भाभी, तो थोड़ा सा पैर जो है वो ड्राई हो गया था क्योंकि सुबह का वक्त था। वही अगर दोपहर में आलता वगैरह लगती ना तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे पानी पानी पसीना पसीना पैर हो जा रहे हैं ना, जिसकी वजह से आलता वगैरह फैल जा रहा है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि हाथों से ही लगाया हुआ है आलता, लेकिन कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना, और बिल्कुल भी फैला नहीं है, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश ये आलता लग रहा है। और चलने के बाद देखिए जो <laughs> कोई भी महिला का पैर होता है ना, बहुत ही सुंदर लगता है जब पैरों में आलता लगता है। और आप लोग भी ज़रूर आलता लगाएं। जो जो भी लड़कियां शादीशुदा है, नई नवेली, अगर वो लोग वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों को आलता ज़रूर लगाना चाहिए। और आलता के साथ साथ अपने पैरों का केयर करें ताकि आपकी एड़ियाँ ना फटे। केयर करने के लिए आप बोरो प्लस, बोरोलिन, वैसलीन या तो फिर आप फुट क्रीम कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैं माइग्लेम का फुट क्रीम यूज़ करती हूँ, बहुत ही अच्छा है और उससे एड़ियाँ वगैरह बिल्कुल नहीं फटती है। साथ ही आपको रात में सॉक्स भी पहनना है या फिर दिन में आप पहन सकते हैं, कभी भी फुट क्रीम लगा करके सॉक्स पहन लीजिए। रात में बहुत बेस्ट रहेगा और आपकी एड़ियाँ जो है ना, मतलब एड़ियों का ख्याल होगा। और साथ ही आप अपना जो भी पैरों का सिंगार है, आलता, नेल पॉलिश, ये सब भी लगाते रहेंगी तो बहुत ही सुंदर लगेगा। तो ये डिज़ाइन आपको अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। और साथ ही अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, ज़्यादा पसंद आई हो तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोग मेरे नए चैनल पे आए हैं उन लोगों का welcome है।